एक सिंगर के अलवम फेल हो जाने के बाद वो बहुत ही जादा अपसेट थी तो गिटारिस्ट के साथ उसने अफेर किया बाद में उसे पता चलता है कि गिटारिस्ट का एक डाक सिक्रेट है और इस वज़े से सब घड़बड हो जाती है हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको प्लश ये 2013 की एक थ्रिलर हॉलिवड मूवी एक्सपेंट करने वाल हो ये एक बहुत अची थ्रिलर है और हमेशा आपका आपके सीट की एश पर रखेंगे तो चलिए एक्सपेंशन स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और हम देखते हैं कि एक लड़की को एक आदमेन चेर से बान कर रखा था वो चिला रही थी पर उसे छोड़ता नहीं उसके उपर उसने बहुत सारे स्टोन्स डाल दिये और जिन्दा उसे गाड दिया इसके बाद हमारी मेन गैर्डर हेली और उसका ब्रदर हमसे इंट्रोड्यूस होता है इन दोनों का एक फेमस ब्रैंड था हेली ने कहां कि बचपन से हमें म्यूजिक बनाना बहुत ही अच्छा लगता है वो ऐज आ टीम होकर बहुत ही अच्छा म्यूजिक बनाते हैं वो दोनों एक दूसरे से बहुत प्यार कर दे थे, हैली को बच्चे भी हुए पर फिर भी अपने ब्रदर के साथ उसने अपना करियर मेंटेन रखा था, एक दिन पार्टी में उसने कुछ ड्रग्स ले लिया और उस वज़े से उसकी डेथ हो जाती है, हैली ने उसे बचाने क उसी के बाद उखुष लिख पाई थी, फाइनली अपने ब्रदर को डेडिकेट करने के लिए उसने बहुत सारे सौंग्स लिखे, उसे पूछे जाता है क्या तुम्हारे ब्रदर का प्लेस को ले पाएगा, हैली ने कहा कि हमने जिस गिटारिस को रखा है, वो भी बहुत ही फैमिली को छोड़ कर जाना पड़ता है, अपने ब्रदर की टेट के बाद फैमिली से ज़रा दूर हो गई थी, लोगों के लिए हैली ने जब ओल्ड सौंग परफॉर्म किया, तो उसे बहुत यह अच्छा रिस्पॉंस है, फिर वो कहती कि नेक्स सौंग मेरे मेरे ब्रदर के लिए रिडिकेट किया है, यह उसके नए अलबम का था, लोगों इने सुना पर इसके लिए कोई भी चेयर नहीं आती, अगर इसी तरीके से रिस्पॉंस मिला, तो अलबम खतम हो जाएगा, इसके बारे मेरे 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 मेर तुम ज़्यादा वरी मत करो जबने रूम में जा रही थी तब एक फैन उसके पास आ गया उसे जबर्दस्ति एक चीज पर साइन करने के लिए कहता है पर उसके बाद उसने उसे लिपस्टिक लगाने के लिए उसे जबर्दस्ति कर रहा था तब वहाँ पर एंजो बोज गया उसे पुश करकर जल्दी से वहाँ से भाग जाते है जाकर बात रूम में उचुप गया है हेली को डर लग रहा था तो एंजो उसके साथ रूम तक आया वो अपने अलबम के रिव्यूज को लेकर बहुत ही ज़दा अफसेट थी तो एंजो ने कहा कि तुमें ज़दा वरी क करनी की जरूरत नहीं है इससे कुछ भी फरक नहीं पड़ता तुम्हारे मन में जो भी है यह सब कुछ तुम बात मुझे कह सकते हो तुम्हें रिलाक्सेशन की जरूरत है हेली को उसने लेटा दिया और बहुत ही अच्छा मसाज करता है इसके वाद स्लोली स्लोली उसके काम में बीजी है वो नोटिस करता है कि हेली रिलाक्स लगती है उसने उसे कहा कि अगर तुम जहाओ तो ब्रेक ले सकती हो मुझे एक बुक डिल में लिए और इसके बाद एक-दो साल तक तुम्हें काम करनी की जरूरत नहीं पड़ेगी हेली से मिलने के लिए फिर उसकी मै आएगा वो लिखने की बहुत कोशिश करती है और उसके बाद वो एंजो के पास आके उसे वो एक मांटन के पास लेकर जाती है मांटन के ऊपर से एक पत्थर गिया वो डिरेक्ली अपना चाको निकाल लेता है उपर जो कोई भी होगा उसे धमकाने लाग गया पर सिर्फ ए इसके बाद वो पास वेट थे और हिली ने कहा कि मुझे एक अच्छा सौंग लिखना पड़ेगा उसके बास लेरिक्स तो है पर आगे का उसे कुछ समझ में ने आ रहा है एंजो ने इस सौंग को अपनी दून दी और हिली को बहुत ही अच्छा रखता है उसके करीब आने लग गया और किस करने लगता है हिली ने कहा कि कर राद हम दोनों बहुत ही जादा रंग थे हमारे बीच जो भी हुआ यह मैटर नहीं करता मेरी फैमिली है और मैं किसी को भी हर्ट नहीं करना चाहती है इंजो कहता है कि हम हमारी रिलेशनशिप कैजूल रखेंगे इसे हेली का नेक शो होता है तो जिस फैन ने उसे हरास किया था उसका एक लेटर उसे मिला शो के बाद हेली अपने टीम से कही थी है कि मैंने और हिंजो ने बहुत अच्छा सौंग लिखा है इससे हम अच्छे से क्रिएट करेंगे और सब कुछ ठीक हो जाएगा रात में दोनों पार्टी करते हैं सौंग लिखते हैं इसके बाद हेली घर पर आती है घर का डोल खुला था और अंदर से कुछ भी आवाज ने आ रही थी तो इस वज़े से वो डर कही वो अपने बच्छों के रूम में जाती है तो सब खेल रहे थे एक्च्छल में कार्टर ने हेली को इम पर इंजो के बाहर था है और उसे अच्छा लगा था बच्छे बाहर आ गए और गिफ देखकर बहुत ही खुश थे इससे स्टार्ट करने के लिए एंजो की हेल्प लेते हैं खेलते हैं और इस वज़े से एंजो उस पर बहुत ही जादा गुसा हो गया वह उसे जाने के लि अगली दिन हेली की मैनेजर के साथ मिटिंग होती है वो जो म्यूजिक वीडियो बनाने वाले थे इसका सारा बज़े स्टूडियो ने काट लिया था अब इनके पास सिर्फ हाप बज़ेट है और इस पर न्यू सौंग वो रिकॉड कर सकते हैं हेली डिमोटिवेट होने कार्टर ने कहा कि बच्चों का टॉट गया था और एंजो ने उनने हैल्प कर दी गरपर एक गिफ्ट है जो उस फैन का था इस वज़े से हेली बहुत ही डिस्टब हो कि उस फैन को घर का पता भी पता है कार्टर कहता है कि जादा वरी मत करो हम उसे हैंडल कर लेंगे एंज और हेलिके से मैं सूने के लिए जाती हूं यंजो ने कहा कि आपके निकलता हो पर कार्टर कहता है इतने रात में तुम्हें नहीं जाना चाहिए था युद्षना गते हैं कि एससे जल्दी से चले जाओ तुम इस तरीके से मेरे साथ नहीं खेल सकते हैं एंजो हेली के पास आ जाता है और फिर दोनों इंटिमेट हो गए घर आने पर कार्टर जारा ठक गया था और हेली में जादा इंट्रेस नहीं दिखा था क्योंकि आज कल बहुत ही जादा काम कर रहा है अगली दिन ह हेली एंजो के घर पर उसे मिलने के लिए उसे कहती कि तुम इस तरीके से मेरी लाइफ के साथ इंटरफेर नहीं कर सकते हैं उसने नोटिस किया कि एंजो के बोर्ट पर उसकी फोटोस लगाई हुई थी एंजो कहता कि मैं एक फिल्म डारेक्टर भी हूँ तुमारी सॉंग क को मैं ही डारेक्ट करूंगा उसने डारेक्ट की हुई शॉर्ट फेम उसने उसे दिखाए इसकी स्टोरी से पता चलता है कि एंजो की सिस्टर उसे बहुत तकलिव दे दी थी एंजो ने उसे बदला लिने के लिए उसे चेर से पान दिया उस पर सारे स्टोन्स किरा दिया ज कार्टर ने जब इस सब देखा तो उसे लग रहा था कि एंजो गे है तो इस वज़े से कोई भी ऑब्जेक्शन ने आता इनकी वीड़ो बहुत अच्छी बनी थी तो सब लोग बहुत खुश था है हेली की मैनेजर एंजो से बात करती है उसे कहती कि तुम्हें हेली और उसकी फैमिली की ज़रा स्पेस देना चाहिए वो सब मिलकर फिपिक्निक जाते है हेली की पिल्स खतम हो चुगे थे तो डॉक्टर के पास आई डॉक्टर उसका सारा चेक अप करती है उन्हें पता चला कि हेली प्रेग्नेंट है हेली एंजो को बात करने के लिए मैसेज करती है का का मतलब है उसे कोई भी बच्चा हो नहीं सकता इसका मतलब है यह बेवी एंजो का था हेली ने सर्च किया कि वेसे क्टोमी का फेल्योर रेट क्या होता है कार्टर घर पर आया और जब वो टैबलेट देखता है तो इसके बारे में हेली को सर्च करता देख उससे सब कुछ पता चल गया हेली कहती कि मैं तुम्हें बता नहीं वाली थी एक मिराकल है और में भी एक बच्चा चाहती हूं कार्टर जरा इस बात के लिए अंशूर था पर फिर भी इसे एक्सेप्ट कर लेता है बाहर एक डिलेवरी मैन बच्चे की क्रीब लेकर पहुच जाता है इसके बाढ़ को हेली और कार्टर में जो भी बात हुई इसके बारे मिंट पता था हेली इस बात से बहुत डर जाती है उसने फिर डारेक्ली मैनेजर को कॉल किया उससे सारी चीजे बता देती है मैं लॉयर से बात करूंगी और ईंजो को तुमसे दूर रखूंगी सब कि फेल हो जाने के बाद में कोई भी सौंग लिख नहीं पा रही थी तो इसी वज़े से यह सब मुझे से गलती हो गए उसे बहुत ही बुरा लग रहा था हिली ने कार्टर को बताया था कि वो बेबी क्रीब उसके मैनेजर ने बेजी है यहाँ पर आते वकार्टर और एनी में बात हुई थी तो आनी ने कहा कि मुझे इसके बारे में कुछ भी पता नहीं है यह एक इस्यू हो सकता है पर मैनेजर गये थी कि मैं सब को समाल होंगे कुछ भी वरी मत करो कार्टर ने हिली को कंफरंट किया वो समझ चुका था कि बेबी एंजो का है लंज करते वह कार्टर और ने एंजर्ण को हर्ड कर दिया है तो हेल मागने के लिए आ्पर के पास चली गे नेबर के घर में है रह रहा था हूस ने कहा कि तो उम्हारे बच्चोंगा खैल रखने के लिए यहिपर ज़े लिया फ। थी कि हाँ के ओनर कहा गए एंजो ने कहा कि वो ट्रिप पर चले गए एंजो कहता है कि अब सब कुछ ठीक हो जाएगा हम अमारे बेबी को अच्छे से बढ़ा करेंगे कार्टर और एंजो में जगड़ा हुआ था तो इसी वज़े से कार्टर उसके लिए कवर खोल रहा था गर में हिली को बेबी के आवाज आने लगके वो जाकर देखती है तो हावर बेबी मोनिटर्स थे हिली की गर में जो भी चल रहा था इस सब कुछ एंजो सुन पाता था उसने घर में बहुत सारे कैमेरेज भी लगाए हुए थे रूम में हेली ने उसके पागल फैन की हेंड़ाइटिंग भी देखी हेली को डराने के लिए सारे गेज़ भी एंजो भी भेज रहा था हेली समझ गए कि एंजो पूरी तरीके से साइक हो है और उससे यहां से बाहर निकलना पड़ेगा उसकी सारी बातों में हाँ में हाँ मिलाती है कैथी कि मैं जर्द डर गई थी पर मैं अब तुमारे साथ रहने के लिए पूरी तरीके से रेडियू उसने कहा कि मुझे बाथरूम यूज़ करना है बात्रूम में जाने के बाद वो नोटिस करती है कि ओनोर को एंजो ने मार दिया था वो बहुती जादा डर के जल्दी से वहाँ से खिड़की खोल कर वो बहार निकल जाती है जंगल से भागते भागते हो घर तक आके जो ग्रेव कार्टर बान रहा था उसे में उसे बान कर रख दिया गया था हेली उसे देखकर छुड़वाने के कोशिश करती है तभी हेली की नैनी वहाँ पर आके उसे हल्प मांगती है पर नैनी वहाँ से चली गए यह नैनी एक्च्वल में एंजो की मदर थी और उसे सब चीजों को लेकर हल्प कर रही थी है हेली ने कार्टर को अकेले ही बाहर निकलने के लिए हल्प किये तभी नैनी हेली के बच्चों को लेकर जा रही थी वो कार में बैट पाती तभी हेली ने उसे नोटीस कर लिया वो जल्दी से भागी उसके सर पर जोर से मार कर उसे बेहोश कर देती है हेली का पीचा करते हो है हेंजो भी वहाँ पर पहुँच गया वो कार्टर को बहुत मारता है हेली कार्टर को बचाने के लिए उस पर छबक पड़ती है हेली ने उसे मारते हुए कहा मैं तुम्हारा विबी होने नहीं दूंगी एंजो गुस्ता होकर उसे पत्था से मार डालने की कोशिश करता है एंजो ने कहा कि मेरी मदर सारे बच्चों को समा लेती और हम दोनों free होते है फाइट में हेली नोटिस करती है कि एंजो के पास उसके ब्रेदर किरींगे इसके वारे में एंजो ने कहा कि मैं तुम्हारे ब्रेदर से बहुत प्यार करता था पर उसने कभी भी मुझे accept नहीं किया मेरे पास कोई भी choice नहीं थी इस वज़े से मुझे उसे मारना पड़ा मैं जब तुम्हारे साथ था तो तुम भी मुझे से प्यार करती थी हेली इस बात से बहुत ही ज़्यादा गुस्सा होगे वो प्लान को वाटर करने का पाइप लेती है और एंजो के गले में उसने डाल दिया उसके मुझे पर रखने के बाद कार्टर पाने को ओन कर देता है और इसी तरीके से उसे मार डाल दिया हेली ने एंबूलन्स बुलाई और कार्टर अब स्टेबल था कुछ दिनों बाद जब वो उसे मिलने के लाए तभी कार्टर उसे कोई भी बाद नहीं कर रहा था वो सैड होकर जाने लगे पर कार्टर उसे रोक लेता है उसने उसे फाइनली माफ कर दिया था इसी के साथ ये मुवी एंड हो जाती है अगर आपका इस में चलागा तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरूर कर दिजेगा ये बहुत सारी मुवी लेकर आते रहता तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दिजे और बेल नोटिवेशन आइकों दोने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगी और इनने मुवी के साथ तब दिए थैंक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखिया